Assalam_o_Alaikum dear candidates, PM की तरफ से Laptop Scheme की अनाउंसमेंट कर दी गई है। आज की इस वीडियो में कम्प्लीटली आप लोगों को इस स्कीम की डिटेल बताऊंगा और सेकेंडली आप लोगों को बताऊंगा कि आपने इसमें अप्लाई कैसे करना है और कौन से कैंडिडेट्स कर सकते हैं और आप लोगों को लैपटॉप्स कैसे मिलेंगे। सो गाइस, स्कीम के कंप्लीट डिटेल्स जानने के लिए और अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आना है आपको गूगल पर। गाइस, गूगल पर आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है एक्सपर्ट जॉब्स 24। सिंपल के जैसे आप एक्सपर्ट जॉब्स 24 सर्च करेंगे, आपके सामने जो पहली वेबसाइट आएगी वो ये वेबसाइट है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप ऑफिशियली इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पे नंबर वन पे आपको how to apply for PM laptop youth laptop scheme 2023, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप ऑफिशियली इस पोस्ट में आ जाएंगे। यहाँ पे स्टार्टिंग में आपकी कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस हैं एंड then guys यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिसमें पोस्ट नेम आपकी यूथ Laptop Scheme है, जेंडर इसमें बहुत मेल एंड फीमेल्स दोनों एलिजिबल हैं, डिपार्टमेंट भी आपका यूथ Laptop Scheme है, एजुकेशन इसमें आपकी बैचलर्स, ग्रेजुएशन, मास्टर्स रिक्वायर्ड है, एज लिमिट नो मैटर यानी कि मैटर नहीं करती कोई भी एज हो, अप्लाई प्रोसीजर ओनली ऑनलाइन है, डोमिसाइल इसमें ओवरऑल pakistan के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, वैकेंसीज आप लोग की ये नहीं है, ये स्कीम है एक, और लास्ट डेट 30 जून 2023 है। फर्दर नीचे आएंगे, ये आप लोग की कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं एंड then guys यहाँ पे है आप लोग का अप्लाई का पोर्शन। अप्लाई करने से पहले नीचे अपना एडवर्टाइजमेंट चेक कर लें, इसमें भी काफ़ी चीज़ें उन्होंने बताई हुई हैं, लेकिन इन्होंने बस जो है ना बेसिक इन्फॉर्मेशन दी हुई है, लास्ट डेट वगैरह और आपने किस वेबसाइट से अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप लोगों ने अपना ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। गाइस, ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक here के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद पहले नंबर पे आपको यहाँ पे अपना CNIC number add करना है एंड then captcha में क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से अपना CNIC number add कर लेता हूँ। CNIC number add करने के बाद देन यहाँ पे आपको कैप्चा में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से कुछ पूछेगा तो यहाँ पे वो कार्ड्स का कह रहा है तो कार्ड्स के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी ये भी है एक, यहाँ पे क्लिक कर लिया, ओके हो गया। सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं। सबमिट के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस आएंगी, आपकी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, इन्हें आपने एक बार अच्छे से ज़रूर रीड करना है। यहाँ से पहले वेबसाइट मैंने क्लोज़ कर दी है। अब वो कुछ चीज़ें कह रहे हैं, इन्हें आपने अच्छे से ज़रूर रीड करना है, मुझे रीड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स होंगे तो आपको ईज़िली समझ आ जाएगी ये क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट विंडो में आ जाएंगे। अब ये आप लोग की पर्सनल विंडो है, यहाँ पे आपने अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, जिसमें आपका फुल नेम है, आपके फादर का नेम आएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी, जेंडर आएगा, परमानेंट एड्रेस आएगा, आपका डोमिसाइल किस सूबे का है वो यहाँ पे आएगा, तो मेरा पंजाब का है। उसके बाद आपका डोमिसाइल किस शहर का है वो यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे वो अपना शहर आपने चूज़ कर लेना है। यहाँ पे मैं फैसलाबाद करूँगा। उसके बाद आप लोग एम्प्लॉय हैं या नहीं हैं तो यहाँ पे अपना स्टेटस चेक कर दें। अगर आप डिसेबल हैं येस कर दें, अदरवाइज़ नो के ऊपर क्लिक कर दें।
उसके बाद अगर आपने पहले कभी भी लैपटॉप लिया है तो यहाँ पे आप लोग अपनी ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ नो के ऊपर क्लिक कर दें। ये तमाम चीज़ें ऐड करने के बाद देन गाइस यहाँ पे आना है आपको नेक्स्ट के ऊपर। तो सिंपल गाइस जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे सेकंड वाले पोर्शन पे। अब ये देखें पर्सनल इन्फॉर्मेशन का हमारा डन हो गया। अब यहाँ पे आ गया एकेडमिक इन्फॉर्मेशन में। अब यहाँ पे वो कह रहा है इनरोलमेंट नंबर, यानी कि ये वो नंबर होता है जो कि आपकी यूनिवर्सिटी के कार्ड के ऊपर आपका जो रोल नंबर आपको दिया जाता है, वो यहाँ पे आपने रोल नंबर अपना ऐड कर देना है। जैसा कि मेरा है B C two double zero four one three four four zero eight. आपकी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आपका कुछ भी नंबर हो सकता है। आपने अपनी यूनिवर्सिटी के कार्ड के ऊपर चेक करना है, जो आपका नंबर होगा रोल नंबर यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर, एक नंबर यानी कि यूनिवर्सिटी आपको इशू करती है वो इनरोलमेंट नंबर ही होता है। तो सिंपल वो नंबर यहाँ पे आपने ऐड करना है। उसके बाद आपने अपनी सिटी चूज़ कर लेनी है। सिटी यहाँ से मैं कर लूँगा फैसलाबाद, तो फैसलाबाद ढूंढना पड़ेगा, ये आ गया फैसलाबाद। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी यूनिवर्सिटी चूज़ कर लेनी, तो मेरी फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी है। आपको अपना कैंपस चूज़ कर लेना, तो मेरा मेन कैंपस है। उसके बाद आपको अपना डिपार्टमेंट चूज़ कर लेना है, तो मेरा डिपार्टमेंट है पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज़। उसके बाद डिग्री लेवल जो है मेरा वो PhD eighteen years and then PhD। उसके बाद ड्यूरेशन फोर इयर्स की है। और उसके बाद जब मेरा एडमिशन हुआ था <clears throat> वो यहाँ पे डेट आपने अपनी चूज़ करनी है, तो यहाँ पे मैं डेट चूज़ कर लूँगा दो हज़ार बीस। और उसके बाद end date must be less than June दो हज़ार तेईस। ओके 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 ओके। उसके बाद डेट ऑफ कंप्लीशन यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं चूज़ करूँगा इक्कीस को, ठीक है, यहाँ पे मैं इक्कीस कर देता हूँ। ओके। उसके बाद आपका जो सेमेस्टर सिस्टम यानी कि वो एनुअल है या सेमेस्टर है, वो यहाँ पे आपने अपनी ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। उसके बाद अगर आपका सेमेस्टर है तो सेमेस्टर्स कितने हैं वो यहाँ पे आपने चूज़ करना है। उसके बाद आपकी परसेंटेज क्या है इंटरमीडिएट में, वो यहाँ पे ऐड कर दें, तो मेरी है सिक्सटी थ्री परसेंट। उसके बाद आपका ये सिस्टम सी जी पी ए या परसेंटेज सिस्टम है तो सी जी पी ए। उसके बाद आपने कितना लास्ट एग्ज़ाम में सी जी पी ए गेन किया है वो यहाँ पे ऐड करें, और यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ टू पॉइंट सेवन एंड डन। अब यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं वन बाय वन। ओके। अब यहाँ पे अगेन आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देन गाइस यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर ऐड करना है। जैसा कि यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर ऐड कर देता हूँ zero three one zero four two nine two nine seven nine. Phone number जैसे ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद यहाँ पे आपने यहाँ पे आपने ब्लैंक एरिया में क्लिक करना है। जैसे आप ब्लैंक एरिया में क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखें सेंड कोड की एक ऑप्शन आ गई है। सेंड कोड के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे आप सेंड कोड के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन नंबर के ऊपर आपको एक पिन कोड यानी कि कोड चला जाएगा, वो कोड यहाँ पे आपने बॉक्स के अंदर ऐड करना है। उसके बाद आपने यहाँ पे अपनी जीमेल ऐड करनी है। जीमेल जैसा कि मैं अपनी ऐड कर देता हूँ, ये जीमेल मैंने ऐड कर दी। तो जीमेल ऐड करने के बाद देन इसके ऊपर भी आपको ऐसे ही क्लिक करना है, क्योंकि मैंने इनकरेक्ट ऐड किया है, यहाँ पे नहीं करेगा वो। तो करेंगे तो आपका कोड जीमेल पे भी चला जाएगा। और अगर जीमेल पे आपका कोड नहीं आता तो आपने जीमेल के स्पैम फोल्डर में ज़रूर चेक करना है, क्योंकि मैंने जब ये कोड सेंड किया था तो स्पैम फोल्डर में आया था मेरा। तो वो स्पैम फोल्डर में आपने चेक करना है, आपका कोड वहाँ पे मौजूद होगा, आपने कोड ऐड करना है, देन आपकी जीमेल भी वेरीफाई हो जाएगी। अब जीमेल और कॉन्टैक्ट नंबर वेरीफाई होने के बाद देन यहाँ पे आपको कैप्चा में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको सबमिट कर देना है, डेट्स इट. इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं आपको अगेन क्लियर कर दूं, आपने आना है एक्सपर्ट जॉब्स 24 के ऊपर वापस। जैसे यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग आ जाएँ अपने लैपटॉप वाली पोस्ट में। यहाँ पे आने के बाद अभी यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसमें अब एलिजिबल यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट यहाँ पे आप कैसे चेक करेंगे कि आप लोग एलिजिबल हैं भी या नहीं है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे है लिस्ट ऑफ एलिजिबल यूनिवर्सिटीज़, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने अभी एक पीडीएफ ओपन होगी। तो पीडीएफ ओपन क्यों नहीं हो रही, अगेन इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हैं। अब ये पीडीएफ मेरे सामने ओपन हो गई है, आपके सामने भी सेम इस तरह की ओपन होगी। अब ये शो क्यों नहीं कर रही, पता नहीं क्या मसला है इनका। अब यहाँ पे अगेन इसके ऊपर क्लिक करते हैं, डाउनलोड अगेन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। अब ये शो हुई है। यह वो तमाम यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट है जो कि एलिजिबल है इस स्कीम के लिए। आपने चेक कर लेना है कि आपकी यूनिवर्सिटी का नेम इसमें है या नहीं है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि आपने अपनी Laptop Scheme की बाकी डिटेल्स कैसे चेक करनी है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब ये आपका कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब यहाँ पे आप लोग कौन से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, पीएचडी, एमएस, एमफिल वाले, एमबीए वाले, उसके बाद masters, under graduate, under graduate यानी कि 4 इयर्स, 5 इयर्स डिग्रीज़ होती हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप लोग की ये तमाम डिटेल्स यहाँ पे मौजूद हैं। आपको लैपटॉप्स किस तरह डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, तमाम की तमाम डिटेल्स इसमें आप लोग को देखने को मिलेंगे। सो गाइस, जब आप लोग कंप्लीट डिटेल्स अपनी अच्छे से रीड कर लें, देन आपको यहाँ पे वापस आना है और यहाँ पे क्लिक here के ऊपर क्लिक करके आप लोग अपना ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, ये थी आज की मेरी छोटी सी वीडियो PM Laptop Scheme के ऊपर। आई होप्स गाइस वीडियो आप लोग अच्छी लगी होगी। So don't forget like, subscribe and share. अल्लाह हाफिज़। I meet with you in next video.